दोस्तों, अगर आप भी बोर्ड की वार्षिक परीक्षा 2024 में भाग लेने वाले हैं, चाहे वो आपका मैट्रिक का बोर्ड परीक्षा हो या फिर इंटर का, ऐसे में दोस्तों हम आप लोग को बता दें कि आप लोग किस प्रकार से सितंबर महीने से अपनी पढ़ाई को करके अपनी बोर्ड की परीक्षा में 95 परसेंट प्राप्त कर पाइएगा। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना। आप लोग किस प्रकार से अपनी बोर्ड की परीक्षा में आप लोग किस प्रकार से अपनी पढ़ाई को करेंगे, जिसकी वजह से आपका जो कुल मार्क्स रहेगा वो दोस्तों यहाँ पे 95 परसेंट देखने को मिलेगा। ऐसे में दोस्तों आप लोग को सबसे पहले कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक्स की जानने की आवश्यकता है, जिसे कि आप लोग समझ कर और उसे आप लोग सितंबर महीने से फॉलो करके अपनी बोर्ड की परीक्षा में बहुत ही आसानी से 95 परसेंट मार्क्स को प्राप्त कर पाइएगा। दोस्तों, अगर आपका भी सपना है अपनी बोर्ड की परीक्षा में एक बेहतर मार्क्स प्राप्त करने का, या फिर दोस्तों अगर आप भी सोच रहे हैं कि हम अपनी बोर्ड की परीक्षा में 95 परसेंट मार्क्स प्राप्त करेंगे, तो ऐसे में आप लोग को सबसे पहले इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक पूरा देखने का प्रयास करना है। एवं दोस्तों साथ ही साथ इस वीडियो में बताई गई सभी इंपॉर्टेंट टिप्स एवं ट्रिक्स को पूरी तरह से समझना है कि आप लोग किस प्रकार से सितंबर महीने से भी अपनी पढ़ाई को करके अपनी बोर्ड की परीक्षा में एक बेहतर मार्क्स को प्राप्त कर पाइएगा। दोस्तों, हम लोग इस वीडियो के माध्यम से कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टिप्स एवं ट्रिक्स को समझेंगे जिसे कि हम लोग फॉलो करके सितंबर महीने से भी अपनी पढ़ाई को करके अपनी बोर्ड की परीक्षा में एक बेहतर मार्क्स प्राप्त कर सकेंगे। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो में बताई गई सभी इंपॉर्टेंट टिप्स एवं ट्रिक्स को पूरी तरह से समझ लेते हैं और अपनी पढ़ाई में एवं अपने एग्जाम में पूरी तरह से फॉलो कर देते हैं, तो ऐसे में दोस्तों हम गारंटी के साथ कह सकते हैं कि आप लोग को अपनी बोर्ड की परीक्षा में 95 परसेंट मार्क्स प्राप्त करने से कोई भी नहीं रोक सकेगा। बशर्ते कि आप लोग को इसमें कोशिश करना है कि सबसे पहले इन पूरी टिप्स को पूरे तरीके से समझना है और बाकी के अपने शेष समय में, जैसे कि दोस्तों अगर आप लोगों ने सोच रखा है कि हमने सितंबर महीने से पढ़कर 95 परसेंट मार्क्स को प्राप्त करेंगे, तो ऐसे में आप लोग को सितंबर महीने से इन सभी टिप्स को पूरी तरह से फॉलो करना शुरू कर देना है। दोस्तों यहाँ पे हम आप लोग को बता दें कि यहाँ पे जरूरी नहीं है कि आप लोगों ने कितना पढ़ा है या फिर पीछे कितना पढ़ाई नहीं किया है, बशर्ते कि आप लोग को इसमें कोशिश करना है कि सबसे पहले इस वीडियो को पूरा देखना है और इस वीडियो में बताई गई सभी चीजों को पूरी तरह से समझना है और अपने पढ़ाई में उसे फॉलो करना शुरू कर देना है। और दोस्तों यहाँ पे आप लोग को बिल्कुल भी नहीं सोचना है कि हमने तो यहाँ पे अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है। आप लोग को सिर्फ और सिर्फ कोशिश करना है कि सितंबर या फिर अक्टूबर महीने से भी इन सभी टिप्स को पूरी तरह से फॉलो करना शुरू कर देना है। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई विलंब किए हम लोग सबसे पहले समझते हैं कि हम लोग किस प्रकार से अपनी बोर्ड की परीक्षा 2024 में सितंबर या फिर अक्टूबर महीने से भी अपनी पढ़ाई को करके एक बेहतर मार्क्स को प्राप्त कर सकेंगे। जैसा कि दोस्तों भारत देश में होने वाली सभी बोर्ड परीक्षा को देखा जाए तो वो आमतौर पर फरवरी या फिर मार्च के महीने में आयोजित की जाती है। तो ऐसे में अगर हम सितंबर या फिर अक्टूबर महीने से कुल समय को देखें तो ऐसे में दोस्तों हमारी बोर्ड परीक्षा की तैयारी के लिए कुल चार से लेकर पांच महीने का पर्याप्त समय रहता है, जो कि बोर्ड परीक्षा के लिए एक काफी पर्याप्त समय रहता है, बशर्ते कि हम लोग को इन कम समय में भी इंपॉर्टेंट टिप्स को फॉलो करना है। ऐसे में हम बात करें सितंबर महीने से पढ़ाई करने के सही तरीके से संबंधित पहली टिप्स के बारे में, तो उसमें हम लोग का आता है कि आप लोग को सबसे पहले सितंबर महीने से अपनी बोर्ड की परीक्षा की तैयारी करने के लिए सबसे पहले आप लोग को कोशिश करना है सैंपल पेपर या फिर मॉडल पेपर को हल करने का प्रयास करना है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना। आप लोग सितंबर महीने से पढ़कर अपनी बोर्ड की परीक्षा में एक बेहतर मार्क्स प्राप्त करना चाहते हैं तो ऐसे में आप लोग को टिप्स नंबर वन में कोशिश करना है कि सबसे पहले अपने मॉडल पेपर या फिर सैंपल पेपर को पूरी तरह से हल करने का प्रयास करना। दोस्तों जैसा कि हम आप लोग को बता दें कि किसी भी स्टेट बोर्ड से संबंधित होने वाली बोर्ड की परीक्षा में बोर्ड की परीक्षा से पहले कुछ सैंपल पेपर या फिर मॉडल पेपर जारी किया जाता है, जिसमें दोस्तों आप लोग के परीक्षा से संबंधित पूरा जो प्रश्नों का सेट रहता है वो सेम टू सेम दिया रहता है। तो इस प्रकार से आप लोग को कोशिश करना है कि सबसे पहले सैंपल पेपर या फिर मॉडल पेपर को अपने सभी विषय के पूरी तरह से हल करने का प्रयास करना है। दोस्तों यहाँ पे अगर आप लोग अपनी बोर्ड की परीक्षा के लिए पांच पांच सैंपल पेपर भी हर एक विषय का हल कर लेते हैं तो आपके बोर्ड की परीक्षा के लिए यह पर्याप्त रहता है। तो आप लोग को टिप्स नंबर वन की सहायता से कोशिश करना है कि सबसे पहले सैंपल पेपर या फिर मॉडल पेपर को जो कि आपके स्टेट बोर्ड के द्वारा जारी किया जाता है उसे सबसे पहले पूरी तरह से हल करने का प्रयास करना है। दोस्तों जब आप इस काम को पूरी तरह से कर लेते हैं तो चलिए अब हम लोग अगले टिप्स को पूरी तरह से समझते हैं। दोस्तों आप लोग को टिप्स नंबर दो की सहायता से कोशिश करना है कि सबसे पहले अपने परीक्षा पैटर्न को पूरी तरह से समझना। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना। अगर आप इस सितंबर महीने से पढ़कर अपनी बोर्ड की परीक्षा में 400 से भी अधिक अंक प्राप्त करना चाहते हैं तो ऐसे में आप लोग टिप्स नंबर दो की सहायता से कोशिश करिएगा कि सबसे पहले अपने परीक्षा के पैटर्न को, जैसे कि आप लोग का जो परीक्षा है वो किस प्रकार से लिया जाता है, आपकी परीक्षा में कितना समय दिया रहता है, आपका परीक्षा किस तिथि से शुरू होगा आदि सभी चीजों के बारे में, आपके बोर्ड की परीक्षा में कौन से विषय का कितना विकल्प दिया रहेगा आप लोग को कितना ऑब्जेक्टिव मिलेगा, आप लोग के बोर्ड की परीक्षा में कितने सब्जेक्टिव प्रश्न रहेंगे आदि सभी चीजों के बारे में आप लोग को टिप्स नंबर दो की सहायता से पूरी तरह से समझने का प्रयास करिएगा। दोस्तों, जब आप लोग सितंबर महीने से पढ़ाई करने के दौरान इन दो महत्वपूर्ण चीजों को कर लेते हैं तो चलिए अब हम लोग तीसरी चीज को पूरी तरह से समझते हैं। दोस्तों, आप लोग को तीसरी टिप्स के माध्यम से कोशिश करना है कि पिछले वर्षों की, जो कि आपकी बोर्ड की परीक्षा में पिछले कुछ सालों में प्रश्न पूछा जा चुका है, उन सभी प्रश्नों को याद करने का प्रयास करना है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना। आप लोग टिप्स नंबर थ्री की सहायता से कोशिश करिएगा कि आपकी बोर्ड की परीक्षा में जो कि पिछले सालों में जो जो भी प्रश्न पूछा जा चुका है उसे याद करने का प्रयास करिएगा। दोस्तों, आप लोग इसके लिए हो सके तो क्वेश्चन बैंक बुक को पढ़ने का प्रयास करिएगा। आप लोग को इसके लिए कोशिश करना है कि क्वेश्चन बैंक बुक को पूरी तरह से पढ़ने का प्रयास करना है, जिसके माध्यम से आप लोग को पूरा आइडिया लग जाएगा कि पिछले जो सालों में कुछ एग्जाम हुआ है आपके बोर्ड परीक्षा में, उसमें दोस्तों यहाँ पे कौन-कौन सा ऐसा प्रश्न है जो कि पूछा जा चुका है। तो ऐसे में आप लोग को इसमें कोशिश करना है कि उन सभी वीवीआई इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव टाइप या फिर सब्जेक्टिव टाइप प्रश्नों को पूरी तरह से याद कर लेना है। दोस्तों, अगर हम कुल मिला के बात कहें तो आप लोग को टिप्स नंबर तीन की सहायता से कोशिश करना है कि क्वेश्चन बैंक को पूरी तरह से पढ़ने का प्रयास करना है। तो इस प्रकार से दोस्तों हम आप लोग को फिर से बता देते हैं कि आप लोग को टिप्स नंबर वन में कोशिश करना है कि सबसे पहले मॉडल पेपर या फिर सैंपल पेपर को हल करना शुरू करना है और टिप्स नंबर दो में आप लोग को कोशिश करना है कि अपने पूरे परीक्षा पैटर्न को पूरी तरह से समझना है। और अगर हम टिप्स नंबर थ्री की बात करें तो आप लोग को टिप्स नंबर थ्री में क्वेश्चन बैंक को पढ़ना शुरू करना है। दोस्तों, इन तीन टिप्स को पूरी तरह से समझने के बाद चलिए अब हम लोग अगली टिप्स को पूरी तरह से समझते हैं। दोस्तों, आप लोग को चौथी टिप्स के माध्यम से कोशिश करना है कि सेल्फ स्टडी करने का प्रयास करना है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना। आप लोग जब भी सितंबर या फिर अक्टूबर महीने में अपना पढ़ाई करना शुरू करिएगा, आप लोग को इसमें कोशिश करना है कि अपने स्कूल या फिर ट्यूशन पर पूरी तरह से डिपेंड नहीं रहना है। आप लोग को इसमें जितना हो सके सेल्फ स्टडी करने का प्रयास करना है। दोस्तों, यहाँ पे हम आप लोग को बता दें कि सेल्फ स्टडी कहने का तात्पर्य कि आप लोग को खुद से पढ़ाई करना शुरू करना है। आप लोग को खुद से देखना है कि आपने कितने प्रश्नों को याद कर चुके हैं या फिर आप लोग खुद से अपनी पढ़ाई को करना शुरू कर दीजिएगा। और साथ ही में दोस्तों, आप लोग इसमें कोशिश करिएगा कि जितना हो सके अपने स्कूल या फिर ट्यूशन पर डिपेंड होने से बचिएगा और पूरी तरह से सेल्फ स्टडी करने का प्रयास करिएगा। दोस्तों, अब हम सितंबर महीने से पढ़कर बोर्ड की परीक्षा में 95% मार्क्स प्राप्त करने के लिए सबसे अंतिम टिप्स की बात करें तो दोस्तों आप लोगों को इसमें कोशिश करना है कि लिखने की आदत को विकसित करना है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना। दोस्तों आप लोग अपनी पढ़ाई के साथ साथ कोशिश करिएगा कि लिखने की भी आदत को डालने का प्रयास करिएगा। यहाँ पे लिखने की आदत डालने का तात्पर्य कि आप लोग को प्रश्नों के उत्तर को सही तरीके से लिखने का प्रयास करना है। आप लोग को इसमें कोशिश करना है कि अपनी कॉपी में अपने घर पर जितना हो सके लिखने की आदत विकसित करने का प्रयास करिएगा कि आप लोग किस प्रकार से अपनी बोर्ड की परीक्षा में अपनी कॉपी में सही तरीके से लिख सकते हैं। दोस्तों आप लोग को इसमें कोशिश करना है कि अपने घर पर जितना हो सके लिखने की आदत को या फिर अपने लिखावट को सुधारने का प्रयास करिएगा। दोस्तों आमतौर पर देखा जाता है कि बहुत से स्टूडेंट पढ़ते तो सही हैं, लेकिन जब भी उनका लिखने का समय आता है तो वे अपनी कॉपी में बहुत ही भद्दे तरीके से या फिर गंदे लिखावट के साथ अपनी कॉपी में लिख देते हैं, या फिर यूं कहें कि उन्हें सही तरीके से कॉपी में लिखने का तरीका ही नहीं मालूम रहता है। तो इस प्रकार से आप लोग को कोशिश करना है कि अपनी बोर्ड की परीक्षा में एक बेहतर मार्क्स प्राप्त करने के लिए सबसे पहले लिखने की कला को विकसित करने का प्रयास करना है। दोस्तों आप लोग इसको विकसित करने के लिए अपने घर पर जितना हो सके लिखने की प्रैक्टिस करिएगा, जिसके माध्यम से दोस्तों आप लोग को पूरा आइडिया लग जाएगा कि आपके बोर्ड की परीक्षा में प्रश्नों के उत्तर को किस प्रकार से लिखना है। इन सभी महत्वपूर्ण चीजों के बारे में आप लोग को पहले से आइडिया लग जाएगा। दोस्तों अगर आप अपनी बोर्ड की परीक्षा में सितंबर महीने से पढ़कर इन सभी टिप्स को फॉलो कर देते हैं तो ऐसे में दोस्तों हम विश्वास के साथ कह सकते हैं कि आप लोग अपनी बोर्ड की परीक्षा में एक बेहतर मार्क्स प्राप्त करिएगा। दोस्तों अगर आप लोग को इन सभी टिप्स हेल्पफुल लगी है तो अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करने का प्रयास करिएगा। मिलते हैं दोस्तों इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।